नमस्कार चक्रिवी चानल के इस अगले प्रोग्राम में आपका स्वागत है आज का हमारा प्रोग्राम जो है वो भारतिय वायू सेना में शामिल प्रचंड हेलिकॉप्टर के बारे में है जो एक Light Combat Helicopter है भारतिय वायू सेना में शामिल हुए Made in India Light Combat Helicopter देश में ही विक्सित हलके लडाकू हेलिकॉप्टर को अप्चारिक रूप से भारतिय वायु सेना ने अपने बेडे में शामिल कर लिया है। उपस्तिती में जोदपुर में एक सम्हारों में हेलिकॉप्टरों को भारतिय वायू सेना में शामिल किया गया। रक्षा मंतरी राजनात सिंग ने कहा कि स्विदेशी रूप से विक्सित हलके लड़ाकू हेलिकॉप्टर को शामिल करने से हमारी सेना की शमता बढ़ेगी इससे रक्षा उत्पादन को बढ़ावा भी मिलेगा। में मुकाबला करने की शमता रखता है और इस हेलिकॉप्टर पर फाइरिंग का कोई खास असर नहीं पड़ सकता है इसकी रेंज 50 किलोमेटर तक है और यह 16,400 फीट की उचाई से हमला कर सकता है। सेना के इस हेलिकॉप्टर को उचाई वाले बंकरों, जंगलों और शहरी शेत्र में आतंकवाद विरोधी अभियानों के दोरान तैनात किया जा सकता है। गौर तलब है कि इस साल मार्च में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की अध्यक्षता में सुरक्षा मामलों की मंतरी मंडलिये समीती ने स्वधेश में विक्षित 15 लाइट कॉमबैक्ट हेलिकॉप्टर को खरीदने के लिए मंजूरी दी थी। इसी तरीके की खबरों के लिए जुड़े रही है हमारे चैनल चक्रिवीव के साथ और हमें फेस्बूक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम पर लाइक और फॉलो करें धन्यवाद।